नमस्ते, आप सबका welcome है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हमारी Sindhi special tidali की रेसिपी। ये जो रेसिपी होती है ये एक दाल ही होती है, पर तीन तरह की दालों को हम मिलाते हैं, इसलिए हम उसे तिदाल बोलते हैं। और ये इतनी टेस्टी लगती है ना, चाहे आप इसे ऐसे ही खाएं या फिर रोटी पराठे या राइस के साथ स्पेशल, ये बहुत अच्छी लगती है। हम तो इसे बनाते ही रहते हैं क्योंकि हम बेसिकली सिंधी है, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करूँ, आप भी क्यों ना बनाए ये तिदाल। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, बनाना भी खूब आसान है। जब भी आपका कुछ सिंपल और मज़ेदार खाने का मन कर रहा है तो आप ये बना सकते हैं। उसके लिए आपको चाहिए तीन तरह की दालें, आधा कप चना दाल, आधा कप तुअर दाल और आधा कप हरी मूंग की दाल। अब देख सकते हैं तीनों मैंने आधा आधा कप ही ले ली। अब तिदाल का मतलब होता है तीन तरह की दाल, तो ये मैंने ले लिया। अब एक बाउल में हम तीनों दालों को डाल देंगे। बा-, ये जो कप है ना, आप एक जितने ही लीजिएगा ताकि कोई भी मेजरमेंट में आपको प्रॉब्लम ना आए। तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीन से चार पानी से अच्छे से इसे हमें वॉश कर लेना है और उसके बाद इसे साइड में रख देना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। आप ना भिगोएं ना तो भी चलेगा, दस से पंद्रह मिनट तुरंत भी बना सकते हैं। कुकर में इसे डालकर इसी के साथ एक टमाटर कटा हुआ, दो बारीक कटे हुए प्याज, पाँच से छः कड़ी पत्ते और दो से तीन ग्लास पानी, नमक डाल देंगे और लाल मिर्च पाउडर आधी चम्मच, स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर ले। कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हमें दो से तीन सीटी यानी कि दो से तीन विसल आने तक पकाना है। जैसे पक जाए गैस को बंद कर ले। उसके बाद प्रेशर ख़त्म हो जाए फिर ही ढक्कन को खोले और आप देख सकते हैं दालें सभी चीज़ें अच्छे से पक गई है। तो इसे अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। अब एक तड़का बनाएंगे, उसके लिए गैस को ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी है और एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया। जैसे वो गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच राई, चुटकी भर हींग, आठ से दस लहसुन की कलियों को बारीक काट कर और दो हरी मिर्ची कटी हुई। अच्छे से इन सभी को आपको भून लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से भूनने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है ऐसे, क्योंकि सारे मसाले तो हमने पकाते वक्त ही दालों में डाल दिए थे, इसलिए अब सिर्फ हम गरम मसाला डालकर अच्छे से मिक्स करके ये सारी चीज़ें पकी हुई हम दालें जो है वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए अब आपको इसे पकाना है तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए, ताकि अच्छे से पक जाए, तड़का भी अंदर तक जाए। इसके अंदर ना मैं नमक और थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो ना ऐड कर रहे, जब आपने दालों को पकाते वक्त डाला था तभी चलेगा, पर मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ क्योंकि हम थोड़ा सा नमक ज़्यादा खाते हैं। तो बस अच्छे से मिक्स करते हुए पाँच से छः मिनट तक पकाएं। थोड़े से धनिया के पत्ते भी ऐड कर लीजिए।
बीच बीच में मिक्स करते रहिएगा और पकाते रहिएगा। आपने देखा ही बहुत ही सिंपल रेसिपी है। एक साथ ही सारी चीज़ें डाल दें, फिर नॉर्मल सा तड़का है। पाँच से छः मिनट हो गए और हमारी ये Sindhi special tidali की रेसिपी बनकर तैयार है। गर्मा गर्म इसे पिए, बहुत ही हेल्दी आपने देखा है, तेल का भी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं हुआ है। और आप चाहे तो ना तड़का जो आप तड़का लगाया उसमें आप घी भी डाल सकते हैं तेल की जगह पर और ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मैं तो जब भी इसे बनाती हूँ, नाश्ते में इसे पराठे के साथ खाती हूँ और खाने में मैं इसे दिन के खाने में राइस के साथ लेती हूँ। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। तो आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये Sindhi special tidali की रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती है एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खाए पिए एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.